तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने खुद के फोटो से वेलेंटाइन डे के लिए फोटो कैसे बना सकते हैं और उसको आप किस तरह से फिस्बुक वाट्सअप पर सेयर कर सकते हैं तो सारी इंफोर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो श दिस्क्रिप्शन में तो आप दिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके उस अप्लिकेशन को डाउनलोड कर लिजेगा डाउनलोड करने के बाद आपको इस अप्लिकेशन को ओपन करना होगा तो चलिए इस अप्लिकेशन को ओपन कर लेते हैं ओपन करेंगे तो आपके सामन photo select कर सकते हैं या girlfriend के साथ अगर आपकी कोई photo है तो उसको भी आप select कर सकते हैं जीस photo का आप Valentine photo बनाना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर select कर सकते हैं चलिए मैंने photo select कर लिया है यहाँ पर आपको बहुत सारे frame मिल जाएंगी आपको जो भी frame पसंद आता है उस frame को यहाँ पर आप select कर सकते हैं एक की करके आप देख लिजेगा आपको जो भी अच्छा लगेगा उसको आप यहाँ पर select कर लिजेगा ठीक है सभी frame बहुत ही जादा प्यारे लग रहे हैं तो इन में से आपको जो भी पसंद आए उसको आप यहाँ पर select कर सकते हैं चलिए यहाँ पर next कर देते हैं next करने के बाद आपका photo यहाँ पर आ चुका है तो इस तरह से आप अपने photo को दोनों उंगलियों की मदद से यहाँ पर अच्छे से manage कर लिजेगा इसके बाद आपको save के icon पर click कर देना है और आपका photo आपके phone की gallery में save हो जाएगा तो इस तरह से बहुत ही असानी से आप Valentine Day के लिए फोटो बना सकते हैं उसको Facebook वर्टसप पर share कर सकते हैं उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी तो आप इस वीडियो को like कर दिजे और अपने दोस्तों को Facebook वर्टसप पर share कर दिजेगा वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बतिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किए तो भाई इस वीडियो के नीचे लाल कलर में लिखा होगा सब्सक्राइब पर क्लिक करके आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजी और नोटिफिकेशन बिलकोंड करना मत भुलिएगा और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक देत रहा हूं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर क्लिक करके आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लिजी तो वसाइस के वीडियो में नहीं थैंक्स रोचिंग में टिक कियर